हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं UPSSSC PET exam के लिए हिंदी का टेस्ट एक, जो डेली हुआ करेगा शाम को तीन बजे। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, संयोग शब्द का विलोम है। आपको बताना है संयोग शब्द का विलोम क्या होगा। संयोग का विलोम होगा ऑप्शन बी वियोग। क्वेश्चन नंबर दो है, रत्नाकर का संधि विच्छेद होगा। रत्नाकर का संधि विच्छेद होगा ऑप्शन ए रतन प्लस आकर। क्वेश्चन नंबर तीन है, कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप होगा। कवि शब्द का स्त्रीलिंग होगा ऑप्शन सी कवित्री। क्वेश्चन नंबर चार है, आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है। इनमें से आपको बताना है कौन सा शब्द आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आकाश के पर्यायवाची होते हैं गगन, नभ, अंबर, जबकि अवनी इसका पर्यायवाची नहीं है। अवनी होता है धरती का। नेक्स्ट है, एक बार कही बात को दोहराते रहना वाक्यांश के लिए एक शब्द है। एक बार कही बात को दोहराते रहना वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा ऑप्शन सी पिष्ट पेषण। क्वेश्चन नंबर छः है, मेरी तेरी उसकी बात के लेखक हैं। मेरी तेरी उसकी बात के लेखक हैं option A Yashpal. Question number सात है, इनमें से गलत वर्तनी का शब्द है। इनमें से आपको बताना है कौन सा गलत वर्तनी का शब्द है। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए अधीन, ऐसे लिखा जाता है, जबकि ज्योत्सना यह बिल्कुल शुद्ध है, अहर्निश भी और अनुग्रहित भी। नेक्स्ट है, विशेष का विलोम नहीं है। आपको बताना है इनमें से कौन सा विशेष का विलोम नहीं है। या नहीं है ऑप्शन डी शेष, जबकि सामान्य, अविशेष और साधारण ये विशेष के विलोम हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, गोद में लड़का शहर में ढिंडोरा मुहावरे का सही अर्थ है। गोद में लड़का शहर में ढिंडोरा मुहावरे का सही अर्थ होगा ऑप्शन सी, पास में वस्तु रहते हुए चारों ओर खोजना। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्न में से असमानार्थक शब्द का चयन कीजिए। इनमें से आपको असमानार्थक शब्द का चयन करना है। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, द्वेष। नेक्स्ट है, भौरा का सही पर्यायवाची शब्द बताइए। भौरा का पर्यायवाची शब्द होगा ऑप्शन सी, भ्रमर। नेक्स्ट है, निम्न से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? इनमें से आपको बताना है कौन सा शब्द पुल्लिंग है। इनमें से पुल्लिंग शब्द है ऑप्शन डी, माधुर्य। नेक्स्ट है, उपकार शब्द का विलोम है। उपकार शब्द का विलोम होगा ऑप्शन सी, अपकार। नेक्स्ट है, वन में लगने वाली आग वाक्यांश के लिए एक शब्द है। वन में लगने वाली आग के लिए एक शब्द होगा ऑप्शन बी, दावांगनी। नेक्स्ट है, महोत्सव का संधि विच्छेद होगा। महोत्सव का संधि विच्छेद होगा ऑप्शन सी, महाप्लस उत्सव, और इसमें गुण संधि होगी। नेक्स्ट है, हिंदी वर्तनी के आधार पर सही वाक्य का चयन करें। हिंदी वर्तनी के आधार पर सही वाक्य का चयन कीजिए। इनमें से शुद्ध वर्तनी है ऑप्शन डी, तुम इसके दाम देते जाओ। नेक्स्ट है, उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ है। माथे पर बल पड़ना, इस मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन बी, असंतोष प्रकट करना। नेक्स्ट है, उत्थान का विलोम है। उत्थान का विलोम होगा ऑप्शन सी पतन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सकल सकल का अर्थ क्या होगा? सकल और सकल का सही अर्थ होगा ऑप्शन बी संपूर्ण और अंश। नेक्स्ट है, भारतीय नारी की समस्याओं को आधार बनाकर महादेवी वर्मा ने कौन सा ग्रंथ लिखा है? भारतीय नारी की समस्या को आधार बनाकर महादेवी वर्मा ने कौन सा ग्रंथ लिखा है? लिखा है ऑप्शन ए श्रृंखला की कड़ियाँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपने इन बीस क्वेश्चनों में से कितने ठीक किए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।